हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में हम लोग बात करेंगे कि अगर आपने अपना मन बना लिया है कि मुझे ड्रॉप करना है और आपको लगता है कि लगभग लगभग 50% सिलेबस तो मेरा कवर्ड ही है, बस थोड़ा बहुत और मुझे पढ़ना है और I am good to go for you can say GATE और मेरी अच्छी रैंक आ सकती है। तो अगर आपका ऐसी सोच है तो कैसे आपकी स्ट्रेटजी बिल्डअप होनी चाहिए, कैसे आपको अपना काम करना चाहिए, उसके बारे में मैं आज बात करूंगा। और ये वीडियो बिलीव मी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा और गेम चेंजर साबित होगा आप लोगों के लिए। तो स्टार्ट करते हैं भाई। Brief introduction about me, my name is Amit Khurana, ये मेरे क्रेडेंशियल्स है, आप लोग देख सकते हैं। तो देखो भाई, टॉपिक यही है, how to prepare for GATE if 50% syllabus is already covered. 50% syllabus already covered है तो फिर आगे अब हमारे को क्या-क्या स्टेप्स लेने चाहिए। तो सबसे पहली और सबसे बेसिक बात मैं आपको बताऊंगा कि आप जितना आपको आता है ना उतना आप, मतलब यू कैन से 50% आपको आता है ना, तो ज्यादा से ज्यादा मैं बोलूंगा मैक्सिमम से मैक्सिमम एक महीने के अंदर अंदर जो कुछ पढ़ा है सारा कुछ भूल जाओगे। ये मैं नहीं बता रहा, मेरा एक्सपीरियंस बता रहा है। मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैंने मेंटर किया है, आप देखो पीछे अप्रोक्सीमेटली 50,000 स्टूडेंट्स को मैंने मेंटर किया, मोर देन 50,000 स्टूडेंट्स को। तो बहुत इंटरेक्शंस मैं करता था स्टूडेंट्स के साथ, तो और 12 साल का मुझे एक्सपीरियंस है, अप्रोक्सीमेटली 12 इयर्स हो गया मुझे टीच करते हुए। तो वही बहुत सारे स्टूडेंट्स से इंटरेक्शन करने के बाद मैं आप लोगों को ये सब बातें बता रहा हूँ और जो भी मेरा एक्सपीरियंस है मैं पूरा उसका आपको एक निचोड़ बना करके दे रहा हूँ। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझे बताया है, काफी सालों में मैंने ये सब देखा है कि लगभग लगभग एक महीना लगता है उनको और एक महीने के अंदर सारा कुछ वो भूल जाते हैं, जो पढ़ा था ना कुछ भी याद नहीं होता। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है भाई। तो भूले ना, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहला स्टेप तो ये है, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको लगता है कि 50% सिलेबस आपको आता है, तो जो 50% आता है वो तो हाथ से ना निकले ना, अगर वो भी हाथ से निकल गया तो फिर क्या करोगे? और बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं ऐसे जो इस बारी सपोज कर लो टॉप 1000 में रैंक है, अगली बारी जब गए तो फिर तो टॉप 5000 में भी नहीं आ रहे, ड्रॉप लेने के बाद तो रैंक गिर गई, उठने की बजाय गिर गई, तो क्या गड़बड़े हैं। तो वो सबसे पहली दिक्कत यह है कि जो 50% सिलेबस आपको आता है ना, आप वो भूल रहे हो, तो वो भूलना नहीं है भाई। तो उसके लिए मैं आपको अब अप्रोच सिखाता हूँ, ध्यान से सुनना मैं क्या बोलूंगा। तो अगर आप वो चाहते हो कि ना भूलो और आपको वो, अ, चीजें काफी टाइम तक याद रहें, so the basic way out is आप चीजों को लिख लिख के याद करो। कैसे? या तो आप वही बात है कॉपी पेन पे लिखना शुरू कर दो, या फिर बेस्ट वे आउट मैं आपको बताता हूँ, ये सब चीजें ना ऑफलाइन सेंटर्स में बहुत मैंने देखी हैं। जब मैं ऑफलाइन क्लासेस में टीच करता था तो लगभग लगभग हर स्टूडेंट के पास एक ऐसा बोर्ड होता था। तो वो आपकी इच्छा है भाई, आप अगर जुगाड़ करना तो जुगाड़ कर लो भाई, गत्ते का एक बोर्ड ले लो, है ना, और उसके ऊपर आप वो जो व्हाइट चार्ट आता है वो व्हाइट चार्ट चिपका दो और उसके बाद उस पर प्लास्टिक कवर लगा दो एक, तो आपका एक बोर्ड अच्छे से तैयार हो सकता है और काफी कम पैसों में तैयार हो जाएगा। और उसके बाद तो बस आपको एक मार्कर लेना है और एक इंक लेनी है, टेम्परेरी मार्कर ले लो और इंक ले लो, बस शुरू हो जाओ, सारा दिन इस पे लिखते रहो।
या फिर अगर आपको परचेज ही करना है तो अमेज़न से या कहीं से भी जहां से आपको अच्छा लग रहा है, वन वन बाय वन का एक छोटा सा बोर्ड खरीद लो, रेडीमेड आ जाएगा वो, ठीक है। हाँ बस, और मार्कर इंक लो और अपना शुरू हो जाओ, उसमें सारा कुछ लिख लिख के काम करो और ऐसे एक्ट करो कि आप किसी को टीच कर रहे हो, ठीक है। आप जैसे पेजिंग शुरू करना है तो ये आपका बोर्ड है, आप शुरू हो जाओ बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल स्टार्टिंग से। क्या होता था पेजिंग में, मतलब मेन बात समझ रहे हो, टॉस करना है एक एक बात को। अब अगर आप नोट्स खोल करके बैठोगे ना, अभी तो मन मार के आप कर लोगे काम, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, उसके बाद इतनी नफरत हो जाएगी ना नोट्स से, आप उनको खोलने तो छोड़ दो, देखने का भी मन नहीं करेगा उन नोट्स को, इतने ज्यादा परेशान और इतने ज्यादा फ्रस्ट्रेशन में आ जाओगे, ठीक है। तो अभी तो मन मार मार के करते जाओगे, at the end of the day इतने फ्रस्ट्रेट हो जाओगे और उनको देखोगे भी नहीं। तो इसलिए सबसे बेस्ट वे क्या है, आप अभी देखना बंद कर दो उनको, देखो भी मत। क्या करना है, बोर्ड पे अपना लिखना शुरू कर दो। जैसे पेजिंग शुरू कर रहे हो तो बोलो मेन, बिल्कुल स्टार्टिंग से, main memory is divided into fixed and equal size parts called frames, processes divided into fixed and equal size parts called pages, to properly implement the scheme page size is equal to frame size and so on. और एक एक करके ऐसे ऐसे पॉइंट्स लिखो, जितना लिखोगे ना उतने जल्दी चीजें दिमाग में फिट होंगी। And act like you are teaching somebody, ठीक है, किसी को टीच कर रहे हो, किसी अपने फ्रेंड को पढ़ा रहे हो, इस तरीके से चलो। बिलीव मी, आपको लगेगा कि सर बहुत टाइम बर्बाद हो रहा है, ऐसे तो बहुत टाइम लग रहा है एंड सो ऑन, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे आपकी आदत बनेगी ना, स्पीड भी बिल्डअप होगी और उसके बाद चीजें इस हद तक माइंड में फिट हो जाएंगी, जब आप किसी क्वेश्चन को करने बैठोगे ना, आपको खुद भी नहीं पता लगेगा कि आप अप्रोच कैसे करोगे और उस क्वेश्चन का आंसर कैसे निकाल गए, इतना मजा आएगा। और माइंड जो नहीं चलता ना, जिनको लगता है कि मेरा माइंड बड़ा स्लो है, मैं धीरे धीरे काम करता हूँ एंड सो ऑन, ये ऐसे लाइटनिंग फास्ट स्पीड पे चलेगा, ऐसे हो जाएगा आपका माइंड, ठीक है। तो लिख लिख के काम करना शुरू कर दो भाई अभी से, है ना। और जितना हो सके बेबी स्टेप्स के साथ काम करो। Baby steps in the sense, जैसे सपोज कर लो आपने डिजिटल पढ़ी है, आपको आती है, तो जैसे मैं बोलता हूं P plus में Q plus में P बार, ऐसे कुछ है, है ना, ये कोई एक्सप्रेशन है। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले आप इसको ऐसे बोलो Q plus में P बार है ना, तो मैं इसको बोलता हूं P plus में P बार प्लस में Q, बिल्कुल बेबी स्टेप्स के साथ लिखो। इसको मैंने ऐसे कैसे कर दिया भाई, कॉम्यूटेटिव लॉ के कारण कर दिया। उसके बाद बोलो P plus में P bar is equal to one होता है, तो वन प्लस Q बन गया। अब ये कैसे बन गया भाई, है ना, इस लॉ का नाम लिखो आपकी लॉ ऑफ कॉम्प्लीमेंट लॉ। अच्छा जी, उसके बाद फिर आगे आप बोलोगे one plus Q is nothing but one, ये क्या हुआ जी, डोमिनेशन लॉ हुआ। और वन अगर आप लॉजिक स्टाइल में लिख रहे हो तो आप बोलोगे कि वन आया तो मतलब which is true, true मतलब ऑलवेज ट्रू, ऑलवेज ट्रू मतलब ये टॉटोलॉजी है। इस तरीके से एक एक बात को लिखो, देख रहे हो। नहीं तो आप क्या करते हो जनरली, P plus में Q plus में P बार, अभी तो सीधा बोल करके भागोगे, ठीक है ठीक है, मन में अपने आप सोचोगे कि ठीक है ये हो रहा है एंड सो वन आ रहा है तो टॉटोलॉजी है, काम खत्म। ऐसे नहीं करना, आराम आराम से स्टेप बाय स्टेप लिखो एक एक बात को।
ठीक है जी। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। बेबी स्टेप्स के साथ चलो और एक एक बात लिखो, क्योंकि अगर आप ऐसे इमेजिन करो आप किसी को टीच कर रहे हो तो ऐसे थोड़ी करके भागोगे, आप आराम आराम से सारा कुछ लिखोगे ना। तो एक टीचर के माइंड में सारा कुछ फिट क्यों होता है, मेरे माइंड में सारा कुछ फिट क्यों है? क्योंकि मैं इतने सालों से टीच कर रहा हूँ और बार बार चीजों को बता रहा हूँ। तो अब आप मेरे से किसी भी सब्जेक्ट के बारे में कुछ भी पूछोगे, मैं एक झटके में आंसर कर दूंगा। क्यों? क्योंकि मेरे को चीजें याद है। कैसे याद है? मैंने बार बार लिखा है सब कुछ। ठीक है, सब कुछ छोड़ो, छोटी क्लासों की बात करो, आप कैसे पढ़ते थे? याद नहीं होते थे, लंबे लंबे आंसर्स होते थे, भूल जाते थे, हिंदी के, इंग्लिश के, है ना, एसएसटी के आंसर्स भूल जाया करते थे। तो क्या करते थे स्कूल में, लिख लिख के कराते थे कि नहीं? टीचर्स कहते थे ना लिखो इसको लिखो, है ना, सारा कुछ लिखवाते थे आपसे। तो जितना लिख के जाते थे उतने अच्छे आपके नंबर आ पाते थे। तो वही बात है, माइंड में चीजें फिट इसी तरीके से होंगी बेबी स्टेप्स के साथ। और टॉस करो चीजों को, बजाय के नोट्स खोल के पढ़ो, that is known as passive revision. Passive नहीं करनी, एक्टिव रिवीजन करनी है आपको। मतलब आपको माइंड से अपने आप टॉस करके चीजें लिखनी है। बिलीव मी, एक बार इस आदत को बनाओगे और बेबी स्टेप्स के साथ काम करना शुरू करोगे, मजा आ जाएगा, मैं सच बता रहा हूँ। देखो अभी सबसे बड़ा चैलेंज आपके लिए पता है क्या है? मैं बताता हूँ आपको। सबसे बड़ा चैलेंज अभी जो ड्रॉपर्स हैं, जो अभी ड्रॉप लेने की सोच रहे हैं, सबसे बड़ा चैलेंज है कि आपको मिनिमम से मिनिमम अभी से आदत डालो। ऐसे मत बोलना सर अभी दो तीन महीने बाद फिर तो लिंगर होना की चीजें। आठ से दस घंटे की सिटिंग देने की आदत अभी से बिल्डअप करो, क्योंकि अब कॉलेज नहीं है, कुछ नहीं है, अब आपके पास क्या है भाई, आपने तो सीधा ड्रॉप लेना है और अपना काम करना है, है ना। या चलो अभी कॉलेज है भी सही, तो अभी वही बात है, जून जुलाई में या मैक्सिमम खत्म हो जाएगा आपका, है ना। कई कई कॉलेज तो मई तक भी खत्म हो जाएंगे। तो आदत अभी से डाल लो कि मेरे को इतने घंटे तो निकालने निकालने, आठ से दस घंटे, है ना। तो वो कैसे निकलेंगे वो, और कैसे आप इतना काम कर पाओगे? सो बेसिक क्या होगा मॉर्निंग में, है ना। अभी चलो आपका कॉलेज है तो मैं आपको इतना ज्यादा टॉर्चर नहीं करता, है ना। अप्रोक्सीमेटली पांच, चार से पांच घंटे तो कम से कम निकालो भाई, अगर कॉलेज है तो। और अगर आप सेकंड टाइम ड्रॉपर हो तो रेड अलर्ट है ये आपके लिए, है ना। आपका कॉलेज नहीं है, कुछ नहीं है, सारा दिन खाली है, पूरा दिन फैला पड़ा है तुम्हारे सामने। अगर पूरा दिन फैला हुआ है और तुम भी फैल गए, फैल गए इन द सेंस मतलब, अ, अ, सो, सोते रहे सारा दिन, टाइम पास करते रहोगे, कोई फायदा नहीं है। तो इस टाइम पे सबसे बड़ा चैलेंज आपके लिए ये है, जो second time third time droppers हैं, आठ से दस घंटे आपको कम से कम निकालने हैं अभी, है ना। और जो अभी कॉलेज इनके चल रहे हैं, चलो उनके लिए मैं बोल देता हूँ चार से पांच घंटे निकालो। तो मॉर्निंग का टाइम में आप जो जो नए नए टॉपिक्स हैं वो पढ़ने हैं, और इवनिंग पे टाइम पे आपको ये, ये रिवीजन वाला काम करना है ना, लिख लिख के चीजों को करना है। बिलीव मी, अभी आपको लगेगा काम बड़ा स्लो चल रहा है एंड सो ऑन, लेकिन धीरे धीरे आप निखर के बाहर आओगे। जैसे सनराइज होता है ना, हम देखते हैं धीरे धीरे, पहले एकदम ऐसे लगता है कि भाई इतना ज्यादा सनराइज नहीं आती है एंड सो ऑन, लेकिन धीरे धीरे जैसे सनराइज पूरा हो जाता है तो एकदम पूरा चमकता है जैसे सूरज, बिल्कुल वैसे ही आप लोग भी चमक जाओगे। थोड़ा थोड़ा टाइम लगेगा धीरे धीरे में, लेकिन ग्रोथ फिर इतनी जबरदस्त होएगी और इतनी स्पीड से आप क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे, believe me you will just act like a teacher. आप, क्योंकि आप खुद से ऐसे आपने अपने आप को इमेजिन किया है और आपने लिख लिख के काम किया है, so you will become, you, you will think like a teacher, और उसके हिसाब से आप बहुत जल्दी स्पीड से काम को करोगे। ठीक है, बहुत बहुत ब्यूटीफुल टेक्निक है ये, ये साइंटिफिक टेक्निक है भैया ना, मतलब ये, ये सब प्रूवन बातें हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, हवा में कुछ नहीं डिस्कस कर रहा।
ठीक है जी। चलिए, तो और जो 8 से 10 घंटे जिन्होंने निकालने हैं भाई, है ना, जो सेकंड टाइम थर्ड टाइम है, मॉर्निंग में अपना नया सब्जेक्ट्स पढ़ो और बाद के टाइम में आपको ये रिवीजन ऐसे लिख लिख के करनी है। तो आधा आधा दिन बांट लो, आधा दिन नया टॉपिक, आधा दिन ये सारी रिवीजन। अगर इस तरीके से नहीं चले ना, बिलीव मी, मैं आपको बता रहा हूँ, जो 50% सिलेबस आपने पढ़ा हुआ ना, सारा निकल जाएगा दिमाग से, पत्ता भी नहीं लगेगा, चुटकी बजा बजा करके हवा में से सारा कुछ निकल जाएगा। आई होप आप लोग समझ पा रहे होंगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है जी। चलिए, तो ध्यान रखना है इस चीज का, है ना। बाकी स्ट्रेटेजी वगैरह, प्लानिंग वगैरह, उस सब की आपको दुनिया भर के वीडियोस हमने अपने चैनल पे डाल रखे हैं। फिर भी अगर आपको कुछ चाहिए टॉपिक, प्लीज मुझे कमेंट करके बताना, स्ट्रेटेजी कैसे बनाएं, क्या करें एंड सो ऑन, वो भी मैं उसके लिए भी आपकी वीडियो बना दूंगा। अगर इस तरह के वीडियो आप चाहते हो, आपको अच्छे लग रहे हैं, इस वीडियो को प्लीज अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो, लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाना, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, बेल आइकन दबा देना, ताकि इस तरीके के जो वैल्यूएबल वीडियोस मैं बनाऊंगा आप लोगों के पास आते रहेंगे। इस तरीके के जो मैं कंटेंट फिलहाल आपको दे रहा हूं कहीं नहीं मिलने वाला भाई, ठीक है। ये सब प्रूवन बातें हैं, सब कुछ बहुत सोच समझ कर पूरे अपने एक्सपीरियंस के साथ मैं आप लोगों के साथ सब बातें बता रहा हूँ। ओके, और अगर आप मुझसे पर्सनल गाइडेंस चाहते हैं, आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं, तो आप अनअकैडमी में आ सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ भाई, बुनियाद बैच है फॉर March 18 से स्टार्ट हो रहा है, है ना। और अगर आप इसमें एनरोल करवाना चाहते हो तो आप कोड लगा सकते हो खुराना सर। और अच्छी बात यह है, है ना, मैं हूँ और बहुत सारे टीचर हैं, बहुत बड़ी टीम है हमारी, लगभग सभी टीचर्स को 10-10 साल का एक्सपीरियंस है। तो गाइडेड प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आ जाओ, है ना। और अगर आप वही बात है second time third time dropper हो और रेड अलर्ट है आपके सामने, आपको है कि बाय हुक और बाय क्रुक मुझे करना ही करना है, you should go for it, ठीक है। साल बर्बाद हो गया है तो फिर और आगे और परेशानी बढ़ती चली जाएगी, माइंड पे प्रेशर बिल्डअप होता ही चला जाएगा। तो if you want then you can join us, okay. और आप तो कोड लगा सकते हो Khurana sir for 2025, that is Buniyaad batch, Udaan batch for 2024, okay. इसमें भी एनरोल करवाने के लिए आप कोड लगा सकते हो खुराना सर, इससे आपको 10% ऑफ भी मिलेगा, है ना, और मेरी पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी, ठीक है जी, ओके। उड़ान और बुनियाद बैच के यूएसपी से आप चेक कर सकते हो। और अभी बहुत ब्यूटीफुल ऑफर चल रहा है। पहले तो ईएमआई के बारे में देख लो भाई, ये ईएमआई है, है ना। अगर आप ईएमआई पे लेना चाहते हो तो ये आपके लिए स्लाइड है, आप पूरा इसको पढ़ लेना, ठीक है, ओके। और 27% ऑफ चल रहा है भाई अभी, और डेट भी आ चुकी है। मैंने बताया था आपको बहुत बार कि प्राइस हाइक होने वाला है, प्राइस हाइक होने वाला है, बट अब 31 मार्च से होने वाला है, अब फाइनल आ चुका है ये चीज, है ना। तो ध्यान रखना भाई, और अभी एनरोल करवा लो। और सच बताओ तो मेरे को तो बड़ा दुख होगा भाई, है ना, सेम सेम आपकी Subscription है, सब कुछ सेम है, बट आपको इसके लिए पैसे ज्यादा देने पड़ेंगे। बेटर है जल्दी से जल्दी एनरोल करवा लो, ठीक है जी। और ये प्राइसेस की लिस्ट है, ये आप अपने आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। So please you can check this out. हाँ जी, तो ये एक्चुअल प्राइसेस हैं अभी फिलहाल, है ना, ये एक्चुअल प्राइसेस हैं, बट अभी डिस्काउंटेड प्राइस ही आपको मिल रहे हैं, ये आप देख सकते हैं अपने आप, ठीक है जी, ओके। और रैंक प्रिडिक्टर हमारा एक्टिव है, ये आ, आ, आप स्कैन कर सकते हो क्यूआर कोड, और ऑफिशियल की से अपडेटेड है ये, और ये स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं, ठीक है, ओके। और, और ये प्लस और आइकॉनिक के बारे में ये स्लाइड आपके लिए, अगर आप देखना चाहते हैं तो you can see this out, okay जी। और ऑफलाइन सेंटर हमारा ओपन हो चुका है दिल्ली में, साकेत में एंड सो ऑन, तो इसके लिए आप ये क्यूआर कोड स्कैन करके देख सकते हैं, ठीक है। If you are interested go for it. Thank you so much, bye bye.